तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो चलिए आज मैं एक और न्यू वीडियो सामाजिक विज्ञान का लेकर आ गया हूं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आता हो तो हमारे वीडियो को लाइक, सब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए हम पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो पहला क्वेश्चन करता है, किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? ऑप्शन नंबर ये है क्रीमिया का युद्ध, बी है सोडावा का सेडोवा का युद्ध, सी है प्रसाद और डेनमार्क युद्ध और डी कहता है सेडान का युद्ध। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सेडान का युद्ध के बाद जो है जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर दो की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो कहता है साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक थे, यानी साम्यवादी जो घोषणा पत्र था उसके लेखक कौन थे? एक ए नंबर कह रहा है लियो टॉल्स्टॉय, बी नंबर कह रहा है ट्रॉट्स्की और सी कह रहा है लेनिन और डी कह रहा है कार्ल मार्क्स और एंगल्स। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर दो का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कार्ल मार्क्स और एंगल्स। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है अखिल भारतीय किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है उन्नीस सौ इक्कीस, बी है उन्नीस सौ अट्ठाईस, सी है उन्नीस सौ उनतीस और डी है उन्नीस सौ छत्तीस। तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उन्नीस सौ छत्तीस। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। चलिए क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि भारत में Tata hydro electric power station की स्थापना कब हुई? ऑप्शन नंबर ए कहता है 1910 ईस्वी, बी कहता है 1907 ईस्वी, सी कहता है उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी और डी कहता है उन्नीस सौ बावन ईस्वी। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 1910 ईस्वी, यानी ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच कहता है मुद्रण सबसे पहले किस देश में आरंभ हुआ? तो ऑप्शन नंबर ये कहता है चीन, बी कहता है जापान, सी है इटली और डी है भारत। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चीन, यानी ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, किस वर्ष साइमन कमीशन भारत आया? तो ऑप्शन नंबर ए कहता है 1922 ईस्वी, बी कहता है 1924 ईस्वी, सी कहता है उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी और डी कहता है उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी। तो क्वेश्चन नंबर छः का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी, यानी क्वेश्चन ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सात की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है पांचवें स्थाप पांचवें स्थापनाएं किसकी रचना है? यानी पांचवें स्थापना किसकी रचना है? तो ए नंबर कह रहा है मार्टिन लूथर, बी कहता है कार्ल मार्क्स और डी कहता है मार्टिन लूथर किंग और डी कहता है द्वारका नाथ टैगोर। तो क्वेश्चन नंबर सात का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मार्टिन लूथर, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ कहता है गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? एक है कुरान, बी है हदीसा, सी है बाइबिल, हदीस सॉरी बी कहता है हदीस और सी है बाइ बाइबिल और डी है गीता। तो क्वेश्चन नंबर आठ का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बाइबिल, यानी क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नौ कह रहा है, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन थे? ए कह रहा है महात्मा गांधी, बी है जवाहरलाल नेहरू, सी है सुभाष चंद्र बोस और डी है रविंद्रनाथ टैगोर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा महात्मा गांधी, यानी ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है, औद्योगिक क्रांति योजना के तहत पहले या शुरू में कौन से उद्योग शामिल थे? ए नंबर कहता है कोयला, कपास और लोह, तांबा, मशीन और ऊनी वस्त्र, और सी कहता है प्लास्टिक, लोह और मोटर वाहन, और डी कहता है कोयला, मैग्नीज और विमानन। तो क्वेश्चन नंबर दस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कोयला, कपास और ले, यानी ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किसे साम्यवाद के संस्थापक के रूप में माना जाता है? ऑप्शन नंबर ए कहता है लेनिन, बी कहता है स्टालिन, सी है जेडोंग और डी है कार्ल मार्क्स। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह को जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लेनिन, ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ते हैं। कह रहा है कौन से संशोधन अधिनियम द्वारा सरकार का तीसरा स्तर बनाया गया? ए है इकहत्तरवां संशोधन, बी है तिहत्तरवां संशोधन और सी है उनसठवां संशोधन और डी डी है चौंसठवां संशोधन। तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तिहत्तरवां संशोधन, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं। कह रहा है कि निम्न में से कौन सा पंचायती राज व्यवस्था का दूसरा स्तर है? ए है ग्राम पंचायत, बी है जिला पंचायत, सी है पंचायत समिति और डी है नगर पालिका। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पंचायत समिति, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर बढ़ते हैं। कह रहा है कि निम्न में से कौन सी स्थिति लोकतंत्र की सफलता के लिए सबसे आवश्यक है? ऑप्शन नंबर ए कहता है मजबूत जनमत, डी कहता है निरक्षर नागरिक, सी कहता है मजबूत सेंडर बोर्ड और डी कहता है नियंत्रित मीडिया और प्रेस। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मजबूत जनमत, यानी ऑप्शन नंबर ये इसका जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है कि निम्नलिखित व्यक्तियों में कौन लोकतंत्र में रंगभेद के विरोध नहीं थे? ए है मार्टिन लूथर किंग, बी है महात्मा गांधी, सी है ओलंपिक धावक टॉमी स्मिथ एवं जॉन कार्लोस और डी है जेड गुडी। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी जेड गुडी जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह का राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी? ए है ब्रिटेन, बी है भारत, सी है फ्रांस और डी है संयुक्त राज्य अमेरिका। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ब्रिटेन, यानी ऑप्शन नंबर ये इसका जो है वो बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह का रहा भारत में किस तरह के लोकतंत्र की व्यवस्था की गई है? ए है प्रत्यक्ष, बी है अप्रत्यक्ष, सी है प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अप्रत्यक्ष, यानी बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर अठारह का इनमें से कौन सी राज्य की विशेषता नहीं है? ए है जनसंख्या, बी है सरकार, सी है संप्रभुता और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर अठारह को जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर बढ़ते हैं। कह रहा है राजनीतिक दलों की मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है राष्ट्रपति सचिवालय द्वारा, बी है प्रधानमंत्री सचिवालय द्वारा, सी है निर्वाचन आयोग द्वारा और डी है संसद द्वारा। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी निर्वाचन आयोग द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका जो है वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। और क्वेश्चन नंबर बीस का रहा है जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक होती है वह देश कहलाता है। ए कह रहा है अविकसित, बी है विकसित, सी है अर्धविकसित और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर बीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो विकसित देश यानी डेवलपमेंट देश कहलाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। भारत में वित्तीय वर्ष होता है, ए है एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक, बी है एक जुलाई से तीस जून तक, सी है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक और डी है एक सितंबर से इकतीस अगस्त तक। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक अप्रैल से। भारत में वित्तीय वर्ष कब होता है? तो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस कहता है कि भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है? ए है बिहार, बी है पंजाब, सी है हरियाणा और डी है गोवा। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी बिहार का जो प्रति व्यक्ति आय है वो सबसे कम है। और निम्नलिखित क्वेश्चन नंबर तेईस का है निम्न में से कौन सा आधुनिक मुद्रा का एक रूप है? ए है सोने के सिक्के, बी है कागज के नोट और सी सी है चांदी के सिक्के और डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर तेईस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कागज का नोट जो है, यानी ऑप्शन नंबर बीस का जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह का निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान भारत में मुद्रा जारी करने के लिए अधिकृत है? ए है reserve bank of India, B है state bank of India, C है राष्ट्रपति और डी है संसद। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई जो जिसे हम कहते हैं शॉर्ट में। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जो राइट क्वेश्चन नंबर पच्चीस का रहा है कि सर्वप्रथम व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? ए है उन्नीस सौ छियासठ, बी है उन्नीस सौ अस्सी, सी है उन्नीस सौ उनहत्तर और डी है उन्नीस सौ पचहत्तर। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आज यहीं तक रखते हैं दोस्तों, धन्यवाद।